Welcome to my YouTube channel. हम इस वीडियो में 10thclass का chapter number 1 science in Hindi medium रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। अब हम जानेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है। रासायनिक अभिक्रिया ऐसे पदार्थ जिनमें नए गुण वाले पदार्थों का निर्माण होता है उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। क्या ऐसे पदार्थ जिसमें नए गुण यानी कि कोई नई चीज़ का निर्माण होता है उसे कहते हैं रासायनिक अभिक्रिया। अब अभिकारक क्या होते हैं, हमने रासायनिक अभिक्रिया के बारे में कर ली, अब हम अभिकारक के बारे में बात करेंगे। ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं, अभिकारक। जो रासायनिक अभिक्रिया हुई उसमें जो पदार्थ हिस्सा लेते हैं उसे क्या कहते हैं, अभिकारक कहते हैं। अब हम उत्पाद के बारे में बात करेंगे कि उत्पाद क्या होता है। ऐसे पदार्थ जिसका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है उसे क्या है, उत्पाद कहते हैं। अब हमने यहाँ पे कुछ तीन चीज़ें जानी, रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, रासायनिक अभिकारक क्या होते हैं और रासायनिक उत्पाद क्या होते हैं। अब हम जानेंगे कि रासायनिक उत्पाद के उदाहरण क्या हैं। भोजन का पचना, शोषण, लोहे में जंग लगना, मैग्नीशियम का फीते का जलना, दही बनना, ये सारे क्या रासायनिक अभिक्रियाएं हैं। जो एक चीज़ में थी पहले, अब वो दूसरी चीज़ में चेंज हो गई है। दूध पहले था पर वो अब क्या बन चुका है, दही। परंतु हम दूध को दोबारा से, दही को दोबारा से दूध नहीं बना सकते, तो ये क्या हो गई, रासायनिक अभिक्रिया। जो चीज़ चेंज हो जाए उसको दोबारा से उसी चीज़ में नहीं बना जा सकता है। रासायनिक अभिक्रिया के कुछ परीक्षण हम देखेंगे कि कैसे पता चलता है कि रासायनिक अभिक्रिया हुई। अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, ताप में परिवर्तन और गैस में उत्सर्जन। हमें ये चाह ये चार चीज़ों पर ध्यान देना होगा कि रासायनिक अभिक्रिया कब हुई, जब उसमें अवस्था में परिवर्तन हो गया या फिर रंग में परिवर्तन हुआ या तापमान या गैस में उत्सर्जन हुआ। तो ये सारी जब भी परिवर्तन होंगे तो क्या हुआ, रासायनिक परिवर्तन ही कहलाएंगे। अब रासायनिक परिवर्तन के प्रदर्शन करना, अब हम उसे प्रदर्शित कैसे करते हैं, ठीक है। हमें शब्द समीकरण दिया हुआ है, जिसमें क्या है, जिंक प्लस सोडी सल्फ्यूरिक अम्ल है, एल एच एस यानी अभिकारक, आर एच एस और उत्पाद। और हम जानते हैं कि अभिकारक क्या होता है और उत्पाद क्या होता है, मैंने आपको ऊपर बता दिया है। अब हम जानते हैं इसे रासायनिक अभिक्रिया को प्रदर्शित कैसे करते हैं। जिंक यानी जेड एन और सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H two S O four, फिर zinc sulphate Z N S O four और प्लस हाइड्रोजन यानी एच टू। ये हमारे क्या हुआ, कैसे रासायनिक अभिक्रिया को प्रदर्शित करते हैं, ये हम जान गए। अब हम जानते हैं कि रासायनिक, अब हम जानते हैं कि रासायनिक समीकरण क्या होता है। रासायनिक समीकरण, रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक समीकरण द्वारा निरूपित की जाती है। जो रासायनिक अभिक्रिया है उसे किसके द्वारा निरूपित की जाती है, रासायनिक समीकरण द्वारा। अब रासायनिक समीकरण में तत्वों के प्रतीक, अभिकारक और उत्पाद को रासायनिक सूत्र उनकी भौतिक अवस्थाओं, किस कौन सी अवस्थाओं, भौतिक अवस्थाओं के साथ लिखा जाता है, ठीक है। और रासायनिक अभिक्रिया में आवश्यक परिस्थितियां कौन सी होती हैं। अब कोई अभिक्रिया हुई उसके लिए कौन कौन सी परिस्थितियां उत्तरदायी हैं ये भी तो जानना होगा। तो उसमें हमें ताप, दाब और उत्प्रेरक जो भी होता है उसे क्या हम करते हैं, ऐसे तीर के निशान से ऊपर या तीर के निशान से नीचे उसको दिखा दर्शाते हैं, ठीक है। अब हम जानते हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करते हैं। द्रव्यमान संरक्षण का नियम है। अब हम तुम सोच आप सोचोगे कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या होता है। इसमें यह होता है कि किसी भी अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया में ना तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और ना ही उसका विनाश होता है, ठीक है। रासायनिक अभिक्रिया में पहला जो होता है वो अभिकारक और बाद में जो मिलता है हमें उसे कहते हैं उत्पाद। प्रत्येक तत्वों के परमाणु की संख्या समान होनी चाहिए। अब हमें अगर कोई चीज़, अब हमें ये देखना है कि रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित कैसे करते हैं। तो इसमें बताया गया जो अभिकारक होंगे और उत्पाद होंगे दोनों के जो परमाणु द्रव्यमान की संख्या हो गई, दोनों की क्या होनी चाहिए, समान, इक्वल होनी चाहिए। अगर इक्वल नहीं है तो वो हमारा रासायनिक समीकरण संतुलित नहीं है, वो क्या है, असंतुलित हो जाएगा। तो इसका हमें ध्यान देना होगा। ये हमारे पेपर में भी एक मार्क्स में आ जाता है, तो इसे ध्यान से पढ़ें।
अब हमें ये जानेंगे कि जो रासायनिक समीकरण उसे संतुलित कैसे करते हैं। अब देखो, हमें कुछ चीज़ें असंतुलित मिलेंगी जिसे हमें संतुलित करना होगा, जैसे कि ये दिया हुआ है, ठीक है। तो उसे संतुलित करने के लिए पहले हम क्या करेंगे, उसे बॉक्स में रखेंगे। इसमें लिखा है प्रत्येक सूत्र को प्रदर्शित करने के लिए क्या करेंगे, बॉक्स में रखेंगे। फिर दूसरा, इसे संतुलित करने के लिए जो इनके परमाणु द्रव्यमान हैं, परमाणु द्रव्यमान उनको देखेंगे, उनको भी जो अभिकारक हैं और उत्पाद अलग-अलग बॉक्स में रखेंगे, यानी कि एल एच एस और आर एच एस, ठीक है, इनको अलग-अलग रखेंगे। फिर उनके जो भी दिए हुए हैं परमाणु द्रव्यमान, जैसे एफ ई का वन था या एल एच एस में और आर एच एस में कितना था, टू था, और एच का क्या था, टू था, और यहाँ पे टू है। इन दोनों का पहले से संतुलित है, और ओ का क्या था, वन था, यहाँ पे फोर। तो हमने ये देखा कि जो हमारा एफ ई है, एफ ई और ओ है, ये दोनों संतुलित नहीं हैं। इन्हें संतुलित करने के लिए हमें करना है अभी, तो ठीक है। और हमारा एच जो है, देखो एच हमारा दोनों साइड दो है, इसलिए हमारा ये ऑलरेडी संतुलित है। अब सबसे अधिक परमाणु वाले तत्व,
सबसे अधिक परमाणु वाले तत्वों को अभि अभिकारक और उत्पाद की साइज अनुसूचित गुण गुणांक लगाकर संतुलित कीजिए। अब हमें जो चीज़ संतुलित नहीं है, जिनके परमाणु द्रव्यमान, उन्हें पहले संतुलित करना है। तो हमने यहाँ पे देखा था एफ ई और ओ का संतुलित नहीं था, इसलिए हमने यहाँ पे थ्री से इसको किया, फिर यहाँ पे भी करके इनको संतुलित कर लिया, ठीक है। तो हम देखते हैं इसी तरीके से हम संतुलित विधि को सीख चुके हैं। अब हम जानते हैं अभिकारों अभिकारकों एवं उनके भौतिक अवस्था को कैसे, ठोस को एस से, द्रव को एस से और गैस को अवस्था को जी से, और जलीय को हम लिखते हैं जलीय को ए क्यू, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। पहले हम संयोजक अभिक्रिया के बारे में पढ़ेंगे। इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं। जैसे कि ए और बी मिलेंगे तो क्या हमें मिला सी। तो इसी प्रकार इनके भी एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। इनके एग्जाम्पल में भी कोयले का दहन, कोयले का दहन, जल का निर्माण और बुझा हुआ चूना। अब हम जानते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होती है।
ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होती है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, जिस अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा का भी उत्सर्जन होता है उसे कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसमें एक चीज़ हमें याद करने के लिए इम्पोर्टेंट है, इसमें क्या होगी, ऊष्मा भी उत्सर्जित होगी, यानी कि हीट निकलेगी, तो उसे क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। और इसके एग्जाम्पल प्राकृतिक गैस, श्वसन और ठीक है, दो एग्जाम्पल हो गए। अब हम जानते हैं वियोजन अभिक्रिया क्या होती है। इस अभिक्रिया में क्या होता है कि जो एक पदार्थ होगा वो टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाएगा। एक अभिकारक टूट के दो उत्पाद बनाएगा। इस अभिक्रिया में अभिकारक टूट कर दो या दो से अधिक उत्पाद बनाएगा। ठीक है, अब हम जानते हैं ऊष्मा वियोजन। इस अभिक्रिया में आपको नाम से ही पता चल रहा है कि ऊष्मा यानी कि ऊष्मा द्वारा किया गया वियोजन उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कह सकते हैं। जैसे फेरन सल्फेट ऑक्स फेरन ऑक्साइड में हो गया, चूना हो गया, क्या बुझा हुआ चूना में, लॉर्ड नाइट्रेट, लॉर्ड ऑक्साइड और नाइट्रेट डाइऑक्साइड में। अब हम पढ़ते हैं कि विद्युत वियोजन क्या होता है। अब इसमें क्या नाम से पता चला, इसमें विद्युत है तो इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होगी, उसे क्या कहते हैं, विद्युत वियोजन। अब इसमें इन्होंने क्या किया है, एक रॉड ली है, उसमें एक साइड ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन की गैसें एकत्रित होगी और परखनली में, और इन्होंने छः वोल्ट की बैटरी का इस्तेमाल किया जाए। अब हम पढ़ते हैं प्रकाशीय वियोजन क्या होता है। प्रकाशीय वियोजन जो उस सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में होता है उसे क्या कहते हैं, प्रकाशीय वियोजन। इसमें क्या जरूरी है हमारे लिए, सूर्य का प्रकाश। देखिए ये दोनों अभिक्रिया में भी सूर्य का प्रकाश है। जैसे क्लोरोफिल सिल्वर क्लोराइड हो गया, उसे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कौन से रंग का हो जाता है, धूसर रंग का है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है जो हमारे पेपर में पूछा जा सकता है एक मार्क्स के, कि सिल्वर क्लोराइड सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कौन से रंग का हो जाता है, धूसर रंग का हो जाता है। अब हम पढ़ते हैं कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होती है। जिस अभिक्रिया में अभिकारकों को टूटकर ऊष्मा, प्रकाश और विद्युत मिलती है की आवश्यकता होती है टूटने के लिए किसकी, प्रकाश ऊर्जा और, और विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसे कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। अब विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है, नाम से ही पता चल रहा है विस्थापित हो रही है कोई चीज़। इस अभिक्रिया में अभिक्रियाशील तत्व जो अधिक अभिक्रियाशील होते हैं वो कम अभिक्रियाशील तत्व को उनके यौगिकों से विस्थापित कर देते हैं। किससे विस्थापित कर देते हैं, उनके यौगिकों से, यौगिकों से विस्थापित कर देते हैं। अब इस अभिक्रिया में एफ ई जो था वो और plus C U S O four था, ठीक है। तो जो F E S O four, F E और एस ओ था ये ज़्यादा अभिक्रियाशील थे, इसलिए इसने इसकी जगह ले ली, और सी यू जो था वो कम अभिक्रियाशील था, इसलिए वो हट गया, ठीक है।
अब ये हमें परख नली में धागा कॉपर के कुल दिया हुआ है, वो पढ़ते हैं। लोहे की कील में भूरे रंग की रंग का कॉपर की परत चढ़ जाती है। जब हम ये अभिक्रिया करते हैं कौन सी रंग की, भूरे रंग की, और ये विलयन का रंग जो होता है सी यू एस ओ फोर, नीले रंग का विलयन हरे F E S O four का निर्माण के कारण होता है। अब हम पढ़ते हैं द्विविस्थापन। पहले हमने अभी विस्थापन अभिक्रिया पढ़ी, अब इसमें द्विविस्थापन। इस अभिक्रिया में क्या होता है, इस अभिक्रिया में उत्पाद का निर्माण दो यौगिकों के बीच आयनिक आयनों के आदान प्रदान से होता है। इसमें क्या है, आयनों के आदान प्रदान से ये अभिक्रिया होती है। जैसे सल्फ, सल्फ, सोडियम सल्फेट, बेरियम क्लोराइड, ये दोनों थी अभिक्रिया। अब इन्होंने क्या, इसने बेरियम, बेरियम ने क्या किया, सल, बेरियम सल्फेट बन गया, बेरियम क्लोराइड से बेरियम सल्फेट बन गया। और जो था सोडियम क्लोराइड सल्फेट से ये क्या बन गया, सोडियम क्लोराइड। ये दो विस्थापन अभिक्रिया हो गई जो कम अभिक्रियाशील से अधिक अभिक्रियाशील के जगह ले लेती है। अब हम पढ़ते हैं उपचयन और अपचयन क्या होता है। उपचयन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में क्या होता है, ऑक्सीजन की वृद्धि होती है और हाइड्रोजन का अंश होता है। किसी भी अभिक्रिया में अगर ऑक्सीजन की वृद्धि अथवा हाइड्रोजन का अंश होता है अथवा दोनों, दोनों हो तो उसे कहते हैं उपचयन अभिक्रिया। ठीक है, जैसे सी प्लस ओ टू, जिसमें क्या हुआ, हमारे पास ऑक्सीजन की वृद्धि हो गई और हाइड्रोजन का जो था अंश होगा। ठीक है, इसी प्रकार अब आगे हम बढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं कि अपचयन अभिक्रिया क्या होती है। अब अपचयन अभिक्रिया, जिस अभिक्रिया पर, जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन का अंश होता है और हाइड्रोजन की वृद्धि, इसका उल्टा होता है, तो उसे कहते हैं अपचयन अभिक्रिया। ठीक है, इसमें क्या हुआ, इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन की वृद्धि हुई और ऑक्सीजन का अंश हुआ। अब हम इस अभिक्रिया में कॉपर ऑक्साइड का उपचयन होकर हाइड्रोक्लो हाइड्रोजन उपचयित होकर जल का निर्माण होता है। देखो, हम सिंपल सा ये जान लेते हैं ये रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है। इस जिस अभिक्रिया में उपचयन और अपचयन, उपचयन और अपचयन दोनों होता है उसे क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया। अब हम जानते हैं संरक्षण क्या होता है। देखो, जब, जब कोई धातु ऑक्सीजन, द्रव, अम्ल आदि के संपर्क में आती है तो उस, वो कमज़ोर हो जाती है। और जिससे, जैसे हमने देखा होगा अपने आसपास लोहे की वस्तुओं में जम, जंग लगना और क्या होता है, और जो चांदी की पायलें मम्मियाँ पहनती हैं उसमें भी थोड़ी परत चढ़ के जाती है जिसकी वजह से वो काली हो जाती है, आपने देखा होगा। और या फिर चाइना संरक्षण,
हरित हरित परत चढ़ जाती है, संरक्षित हो जाती है। तो ये हमारे ये संरक्षित के उदाहरण हैं कि कैसे होता है, ठीक है। संरक्षण का मतलब यही होता है मेन चीज़, उसमें ऑक्सीजन की परत चढ़ जाती है और वो अम्ल के संपर्क में आता है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं विकृत गंधिता। वसायुक्त तैलीय खाद्य सामग्री वायु के संपर्क में आने पर उपचयित हो जाती है, जिसके स्वाद और गंध परिवर्तित हो जाते हैं, उसे विकृत गंधिता कहते हैं। अब हम ये जानते हैं, हमें पता है कि उपचयन क्या होता है, जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है। तो ऑक्सीजन से क्या होता है, हमने ध्यान दिया होगा कि अगर कोई भी खा खाने की वस्तु हम बाहर रख देते हैं तो वो कहते हैं थोड़ी देर में वो ख़राब हो जाती है। ब्रेड पे देखा होगा फंगी लग जाती है। तो इसी प्रकार इसमें बताया गया है कि प्रति ऑक्सीकरण का उपयोग करके वायुरोधी बर्तन में खाद्य सामग्रियों को रखने पर वायु के स्थान नाइट्रोजन, जो हम हमने आपने और सब खाते हैं आजकल, चिप्स के पैकेट देखे होंगे, उसमें क्या होता है, जो हम देखते हैं फुले फुले होते हैं, उसके अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन गैस होती है, जिससे वो होता है वो ख़राब ना हो और वो उसकी जो क्वालिटी अच्छी और वो कुरकुरापन उसमें बना रहे। तो इसीलिए आज की वीडियो में बस इतना ही तक। हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।